पहले लोग मरते थे और आत्मा भटकती थी अब आत्मा मर चुकी है लोग भटक रहे हैं लेकिन जमाना कैसा भी हो पर स्थितिया कैसी भी हो हमें जीना तो पड़ेगा ही जिन्दगी में आगे तो बढ़ना ही पड़ेगा इसलिए जेव जज़बात और जूता हमेशा दिमाग नहीं होता इसलिए थोड़े से ही घर्शन से वो सुलग उठती है लेकिन हमारे पास तो सिर्वी है और दिमाग भी इसलिए छोटी सी बात से अगर आप उत्यजित हो जाते हो तो ये इस बात का प्रमान है कि आप अपने दिमाग का इस्तेमाल नहीं कर रहें अगर आपको किसी अच्छे व्यक्ति का साथ ना मिले तो अकेले ही आगे बढ़ने लगिए थोड़ी मुश्किलें आएंगे लेकिन यही आपके भविश्य के लिए अच्छा होगा किसी का इंतजार करने में समय बेकार करना आज के समय की सबसे बड़ी मूर्खता है माना कि मुश संगती एक ना एक दिन आपका नुकसान जरूर करवाएगी दोस्तो यह अटल सत्य है कि संगती ही तै करती है आपका जीवन और आपका भवश्य बहतर हो गया नहीं दोस्तो आपको जो जिन्दगी मिली है बड़ी कीमती है इसको समहाल कर रखिए आपको जो जीवन मिला है व्यर्थ मत जाने दीजिए और अगर आपको अपना जीवन बेकार लगता है आपको अपनी परिस्थितियां खराब लगती है अपने जीवन की कीमत आप समझना चाहते हैं तो एक घंटा किसी सरकारी हस्पताल में गुजारिए आपको समझा जाएगा कि आपकी जिन्दगी कितनी अच्छी थी फिर भी आप हमेशा कमीयों का रोना रोते रहें इसलिए दोस्तों जो है उसमें खुश रहिए प्रयास करते रहिए उमीद मतारिए किसीने क्या खूब कहा है अक्सर आपके जीवन का बहतरीन लमहा आपके उमीद छोड़ देने के चंद लमहों के बाद ही आने वाला होता है इसलिए न रुकिये न ठोकरों से डरिये कि कभी कभी ठोकरें भी अच्छी होती है एक तो रास्ते की रोकावटों का पता चलता है दूसरा समालने वाला हाथ किसका है ये भी पता चलता है इसलिए जिन्दगी में तरक्टी कीजिए लोगों के साथ बुरे वक्त में जो आपके साथ है वही आपका सचा रिष्टेदार है बाकी सब जूट से सजा हुआ दरबार है इसलिए ऐसा जीवन जीए कि कभी भी किसी को आपकी मदद करने में संकोच ना हूं कभी भी आपका भला करते समय किसी को आपके बुरे काम याद ना आए जीवन में तरक्की कीजिए लेकिन किसी के कंधे पर पैर रखकर आगे मत बढ़िए यही जिन्दगी जीने का राज है सदा मुस्कुराते रहिए अगर इस वीडियो में कही गई बातों ने आपके दिल को भर दे और आपको दिखाए एक सही दिशा सुनते रहिए मन की आवाज